हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है आप लोगों के? सर बहुत बढ़िया है, आप बताइए। मेरे भी बहुत अच्छे हैं। चलिए तो हम रिवाइज करते हैं आज chapter number 6 class 12th partnership account का छठा चैप्टर है dissolution of partnership firm. Dissolution of partnership firm को जल्दी से हम रिवाइज करेंगे, तो आप ध्यान से मेरी बातों को सुनते जाएंगे और जल्दी से अपने कॉन्सेप्ट को रिवाइज करते जाएंगे जो आपने क्लास में पढ़ रखा है। चाहे आप मेरे से पढ़े हैं या आप किसी भी टीचर से पढ़े हैं, तो हम इसमें रिवाइज कर रहे हैं फटाफट से। ठीक है दोस्तों, चलिए तो सबसे पहले इस चैप्टर में आपको क्या करना है। इस चैप्टर के अंदर काम बंद हो रहा है। काम जैसे पार्टनर्स कहते हैं हम एक दूसरे की शक्ल नहीं देखेंगे आज के बाद, हम काम को बंद कर रहे हैं, हम मिलजुल के काम करना पसंद नहीं कर रहे हैं, अब हम इसको बंद करने वाले हैं। ठीक है, तो जब हमारे पास बिजनेस ही नहीं रहेगा तो बुक्स ऑफ अकाउंट क्यों रखेंगे, तो बुक्स ऑफ अकाउंट को हम बंद कर देंगे, सबका हिसाब किताब कर देंगे। ठीक, तो बुक्स ऑफ अकाउंट को बंद कैसे करेंगे? बुक्स ऑफ अकाउंट को बंद करेंगे, बैलेंस शीट को बंद कर दो, बुक्स ऑफ अकाउंट ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगी। कैसे सर? क्योंकि बैलेंस शीट में ही बैलेंसेस अपीयर होते हैं, बाकी सभी बुक्स बंद हो चुकी हैं। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के लिए याद दिलाऊं, सबसे पहले आपने एंट्री डाल दी जर्नल में, जर्नल से, या फिर आप सब्सिडी बुक बना रहे हैं तो सब्सिडी बुक्स में कुछ जैसे सेल, परचेज, कैश, ये वाली, और इनसे बैलेंसेस उठाए तो कहाँ डाले? लेजर में, जिसको हम लेजर पोस्टिंग बोलते थे। तो जर्नल या सब्सिडी बुक्स बंद हो गई है, बैलेंसेस किस में आ गए? लेजर में। और लेजर से बैलेंसेस उठाए सीडी आपने कहाँ डाल दिए? ट्रायल बैलेंस में। तो लेजर बंद हो गया, ट्रायल बैलेंस ओपन हो गया। ट्रायल बैलेंस से बैलेंस उठाए आपने ट्रेडिंग, P&L और बैलेंस शीट में डाल दिए, तो ट्रायल बैलेंस भी बंद है। यहाँ तक का काम कंप्लीट है, बंद है सारी बुक्स। अब हमें ट्रेडिंग में देखना है, ट्रेडिंग का बैलेंस हमने उठाया, ग्रोस प्रॉफिट या ग्रोस लॉस, उसको कहाँ ट्रांसफर कर दिया? P&L में। आप करते थे, याद करिए। ठीक है, P&L में कर दिया। उसके बाद P&L का जो बैलेंस आया, नेट प्रॉफिट या नेट लॉस, उसको आप बैलेंस शीट में ले जाते थे, कैपिटल में एडजस्ट करते थे, प्लस करते थे या माइनस करते थे। लॉस होता तो माइनस करते थे, प्रॉफिट होता तो प्लस करते थे। जी सर, याद आ गया। इस तरीके से मैं कह सकता हूँ बैलेंस शीट ही ओपन है और बैलेंस शीट को बंद कर दो तो सारी बुक्स ऑफ अकाउंट ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगी। ठीक, तो सबसे पहला हमारा स्टेप्स रहेगा बैलेंस शीट को बंद करना। बैलेंस शीट को बंद हम कैसे कर सकते हैं? उसके लिए हमें तीन अकाउंट, नॉर्मली तीन अकाउंट खोलने पड़ते हैं, लेकिन कभी कभी एक फोर्थ अकाउंट यानी चौथा अकाउंट भी हमारे पास आता है जिसका नाम है पार्टनर्स लोन अकाउंट। ठीक है, तो तीन अकाउंट कौन कौन से हैं जल्दी से रिवाइज करिए। रियलाइजेशन अकाउंट, यहाँ पर रिवैल्यूएशन नहीं आएगा, आप पहले से थर्ड फोर्थ फिफ्थ में रिवैल्यूएशन बनाते हुए आ रहे हैं, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ रियलाइजेशन है, रियलाइजेशन अकाउंट, ठीक है। दूसरा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, तीसरा कैश या बैंक अकाउंट, और चौथा बनेगा कभी कभी पार्टनर्स लोन अकाउंट। ओके, फिर क्या करेंगे हम, आपको सबसे पहला स्टेप ये लगाना है, ध्यान से सुनना मेरी बात को। सबसे पहला स्टेप हमारा होगा बैलेंस शीट को खाली करना, यानी बैलेंस शीट में एसेट साइड पर भी आइटम्स हैं और लाइबिलिटी साइड पर भी बड़ी सारी आइटम है, तो उनको आप रिस्पेक्टिव अकाउंट में डालेंगे, ठीक है। सब कहीं ना कहीं पर जाएंगे। जैसे मैं आपको बताता हूँ, जो एसेट आपका बेचा जा सकता हो, जो एसेट आपका बेचा जा सकता हो उसको आप डालेंगे रियलाइजेशन के डेबिट साइड पर, ठीक है सर। एग्जाम्पल दो, ऐसे मजा नहीं आया सर, ठीक है। जैसे आपके land, building, plant and machinery, goodwill, goodwill भी क्या सर बेची जा सकती है? जी हाँ, गुडविल भी बेची जा सकती है। आपके मन में गुडविल को लेके पहले ही डर लगता रहता है कि गुडविल कहीं ये वैसे ही नहीं करेगी खेल की जैसे आपका थर्ड फोर्थ फिफ्थ में इसने रंग दिखाए हैं, सतरंगी रंग दिखाए हैं। नहीं दोस्तों, आप टेंशन ना लें, गुडविल अब शांत हो गई है, ठीक है। इसने जो रंग दिखाने थे थर्ड फोर्थ फिफ्थ में दिखा चुकी है, अब गुडविल कह रही है मैं बूढ़ी हो गई हूँ, थक गई हूँ, तो आप मुझे बाकी एसेट्स की तरह ही रियलाइजेशन की डेबिट साइड पर डाल दीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद बात आती है और एसेट्स हो सकते हैं जो बिक सकते हैं, जो रियलाइज हो सकते हैं कैश में। ओके, तो इन एसेट्स को हम डेबिट साइड पर डाल देंगे। फिर एसेट साइड पर कुछ घाटे भी होते हैं, जैसे P&L का डेबिट बैलेंस, तो ये हमारा बिक थोड़ा ना सकता है। सोचो घाटे कभी बिकते होंगे? नहीं। तो इसको हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में डेबिट साइड पर सभी पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ठीक है। फिर किस रेशो में करेंगे दोस्त? यहाँ पे रेशो एक ही है, पुरानी रेशो होती है उसमें ही आप डिस्ट्रीब्यूट करेंगे डेबिट साइड पर। पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट को ही कम कर रहा है, ठीक है। फिर एक एडवर्टीजमेंट सस्पेंस भी आ सकता है। हाँ सर हमने देखा है। तो जैसे आप पहले चैप्टर में करा करते थे, थर्ड में किया होगा, फोर्थ में या फिफ्थ में, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस या डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के नाम से, इसको भी आप कैपिटल अकाउंट में डेबिट साइड पर डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे सभी पार्टनर्स के बीच में। ओके सर, फिर उसके बाद क्या आ सकता है? ड्राइंग आ सकती है। ड्राइंग तो रिस्पेक्टिव जो भी पार्टनर्स ने की होगी उसके अकाउंट में हम डाल के चलेंगे, उसमें कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, डेबिट साइड पर कैपिटल अकाउंट में। ओके, तो इस तरीके से बैलेंस शीट का एसेट साइड को हमें कंप्लीट खाली करना है। एक चीज़ और बची है यहाँ पर, कैश का बैलेंस अगर होगा तो हम कैश तो ऑलरेडी ही रियलाइज फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में है, तो हम इसको एक अकाउंट इसके लिए अलग से बनाया जाता है, कैश अकाउंट या फिर बैंक अकाउंट। कैश का बैलेंस है तो कैश अकाउंट ओपन कर लेंगे, टू बैलेंस बीडी, और अगर बैंक का बैलेंस है तो to balance BD bank account खोल लेंगे। अगर दोनों हुए तो कोई एक खोलो और बाकी का जो दूसरा बैलेंस है, जैसे आपने बैंक खोल लिया तो बाकी जो कैश का बैलेंस बचा उसको ट्रांसफर कर दो बैंक अकाउंट में। एंट्री वैसे देखो क्या बनेगी, bank account debit to cash account, ठीक है। तो बैंक अकाउंट में डेबिट साइड पे टू कैश लिख के उसको ट्रांसफर कर देना, ठीक है सर। अब आगे चलते हैं। कोई भी बात अगर आपकी रह जाएगी तो प्लीज़ आप मेरा नंबर, मैं आपको अपना नंबर दे दूंगा, आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कर सकते हैं या मेरे नंबर पे कॉल करके मेरे से पूछ सकते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप मेरे से क्लास ले चुके हैं या फिर आप किसी अदर टीचर से पढ़े हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप कोई भी हैं, कहीं पे भी रहते हैं, आप मुझे कॉल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं किसी भी कॉन्सेप्ट में अगर डाउट है। यहाँ पे मैं आपको कॉन्सेप्ट की डिटेल में नहीं जाऊँगा दोस्त, क्योंकि यहाँ पे मेरा जो ऑब्जेक्टिव है वो है रिवाइज कराना आपको। कॉन्सेप्ट को मैं क्लास के दौरान अच्छे से समझाता हूँ, डीप में जाके समझाता हूँ ये क्यों लाया गया, क्यों बना, उसका लॉजिक क्या था, लेकिन यहाँ पर मैं वो सभी चीज़ें डीप में नहीं जा सकता, जल्दी से हमें रिवाइज करना चैप्टर, ठीक है सर। अगर आपको फिर भी किसी कॉन्सेप्ट में दिक्कत आए तो आप मुझे मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कर देना या मुझे कॉल कर सकते हो। अगर पॉसिबल हुआ तो मैं आपको कॉल रिप्लाई भी करूँगा, ठीक है। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको कि आपकी प्रॉब्लम मैं सोल्व कर पाऊँ। अच्छा, तो मेरा नंबर आप नोट कर लीजिए, 9654193705, 9654193705, ठीक है। हाँ, इस नंबर पे आप कर सकते हैं मुझे। फिर आगे बात करते हैं लायबिलिटी साइड पर। कैपिटल के बैलेंसेस आप पहले से जानते हैं, बाय बैलेंस बीडी जाएंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, और उसके बाद जो क्रेडिटर्स हैं, बैंक के लोन है, मिसेस का लोन है, किसी पार्टनर की मिसेस से भी लोन ले रखा होता है, कई बार आपको याद आ रहा होगा, Mrs A's loan, Mrs B's loan, ठीक है। तो मिसेस का लोन है या फिर और कोई है जो बाहर वाले हैं। सर क्या मिसेस भी बाहर वाली है? जी हाँ, बिजनेस के लिए पार्टनर को छोड़कर सभी बाहर वाले हैं, इवन उसकी मिसेस भी बाहर वाली है, वैसे भी वो बाहर वाली है, घर वाली कहाँ है, ठीक है। अच्छा, तो आगे ही बात करते हैं, तो मिसेस भी बाहर वाली कैटेगरी में, तो बाहर वालों की लाइन पता कहाँ पे लगाई है हमने? <clears throat> बाहर वालों की लाइन लगाई है लायबिलिटी साइड पर। तो लायबिलिटी की साइड पर सभी बाहर वाले आ जाएंगे, क्रेडिटर आ जाएगा, बैंक का लोन आ जाएगा, मिसेस का लोन आ जाएगा। रियलाइजेशन की क्रेडिट साइड की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। सभी आउटसाइडर की लायबिलिटी वहां पे आ जाएगी, ठीक है सर। अच्छा, एक बात बताइए, जो रिजर्व वगैरह होते हैं, कुछ रिजर्व होते हैं फ्री, किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ कर लो, जैसे जनरल रिजर्व हो गया, P&L हो गया, क्रेडिट बैलेंस, ठीक है। तो उनको आपको पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट कर देना है, क्योंकि काम बंद हो रहा है तो जो रिजर्व बना रखे हैं वो किसके हैं, पार्टनर के, तो पार्टनर को दे दो, पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट साइड पर बांट कर चलेंगे। फिर उसके बाद ये दोनों ट्रीटमेंट P&L और जनरल रिजर्व दोनों के लिए ऐसे ही सेम ट्रीटमेंट होगी। उसके बाद कुछ स्पेशल रिजर्व आते हैं, जैसे वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व या फंड, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व या फंड। दोस्त ये स्पेशल कैटेगरी के जो रिजर्व हैं, स्पेशल नेचर के जो रिजर्व हैं, किसी खास वजह के लिए बनाए गए हैं। इनके अलावा जिस पर्पज़ के लिए बनाए गए हैं उसी के लिए इसका पैसा यूज़ हो सकता है, अदरवाइज़ किसी और पर्पज़ के लिए इसका पैसा यूज़ नहीं हो सकता। जल्दी से मैं बताता हूँ, वर्कमैन कॉम्पनसेशन बनाया जाता है, एक्सीडेंट अगर किसी वर्कर का हो जाता है तो उसको एकदम से कॉम्पनसेशन पे करना पड़ता है, तो उस सिचुएशन से निकलने के लिए यानी उस टाइम हमें एक भारी कॉम्पनसेशन देना पड़ता है, इसलिए हम एक तैयारी कर लेते हैं बिजनेस में कि एक वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व बना लेते हैं, ठीक है। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व इसलिए बनाया जाता है, मार्केट में इन्वेस्टमेंट हमने जो खरीदी है उन पर घाटा ना हो जाए। इन्वेस्टमेंट क्या होती है सर, वैसे आपने शेयर कैपिटल अगर पढ़ रखा होगा, शेयर कैपिटल का चैप्टर, तो उसमें पता है आपने शेयर्स खरीदे जाते हैं किसी कंपनी के, या डिबेंचर खरीदते हैं हम लोग, सिक्योरिटीज़ उनको बोला जाता है। तो अगर उनकी मार्केट वैल्यू आपने खरीदा 100 रुपये में और मार्केट वैल्यू 50 रुपीज़ हो गई एक शेयर की, तो आपको 50 रुपये के एक शेयर पे नुकसान हो जाएगा, ठीक है। तो इस नुकसान से बचने के लिए एक तैयारी की जाती है जिसको बोलते हैं इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड या रिजर्व, ठीक है। तो इनकी ट्रीटमेंट यहाँ पे कैसे करनी है, आपको ये क्वेश्चन में देखना है। वर्कमैन कॉम्पनसेशन के बारे में बता रहा हूँ। वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व अगर दे रखा है बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड पर, तो आपको देखना है नीचे बैलेंस शीट के नीचे कुछ एडजस्टमेंट वगैरह होती है, वहाँ पे कोई लायबिलिटी तो नहीं दे रखी है आपको। अगर कोई लायबिलिटी दे रखी है वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिलेटेड, तो आपको उतनी लायबिलिटी बैलेंस रियलाइजेशन अकाउंट में कहाँ पे डाल देनी है, क्रेडिट साइड पर, जहाँ पे हमने क्रेडिटर, बैंक लोन सभी ये चीज़ें डाली थी, ठीक है, क्योंकि बाहर वालों की लाइन वहीं पे लगी हुई है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा बचेगा अगर बचा तो, जैसे 10,000 का हमने बना रखा है और हमारी जो क्लेम देना पड़ रहा है, किसी का एक्सीडेंट हो गया तो हमें क्लेम एक्सपेक्टेड है 6,000 का, तो 4,000 हम डिस्ट्रीब्यूट करने के पार्टनर्स में। अगर दोस्त इसको आपको समझना है, अच्छे से समझना है, डीप में समझना है, तो आप इसके लिए मुझे रिक्वेस्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, ठीक है। अभी यहाँ पे पॉसिबल नहीं है हर एक चीज़ को डिटेल में बताना, तो मैं जल्दी से बता रहा हूँ सिर्फ, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के बारे में क्या करेंगे, आपको इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के बारे में भी जैसे यहाँ पे लॉसेस देखने पड़ेंगे आपको कि आपके पास इन्वेस्टमेंट दे रखी होगी एसेट साइड पर, अगर इन्वेस्टमेंट पर लॉस हो रहा होगा उसकी मार्केट वैल्यू ब्रैकेट में दी होती है, तो उसमें देख लेना आप, बैलेंस शीट में एक वैल्यू दी होती है 10,000 और ब्रैकेट में आपको वैल्यू दी होती है मार्केट वैल्यू 9,000, तो 1,000 का लॉस है।
तो 1000 का लॉस तो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व से बियर कर लेंगे, और जो बाकी रिमेनिंग पार्ट बचेगा उसको आप क्या करेंगे, उसको पार्टनर में डिस्ट्रीब्यूट करके चलेंगे, जैसे वर्कमैन कंपनी को डिस्ट्रीब्यूट करा। ठीक है, यहाँ पर भी मैं वही बोलूँगा, इसके लिए भी आपको अगर कॉन्सेप्ट में दिक्कत है तो आप मुझे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद बात आती है और जो अगर लाइबिलिटी आउटस्टैंडिंग सैलरी है वो भी सारी कहाँ ट्रांसफ़र कर देनी है, बाहर वालों की लाइन कहाँ लगी हुई है, रियलाइजेशन की क्रेडिट साइड पर। ठीक है सर, ओके सर, एक चीज़ और आप भूल गए हो। मैंने कहा क्या भूल गए हो आप, भूल गए हो क्या? हाँ, एक चीज़ भूल गए, provision for doubtful debt, debtor में से लेस होता है। Provision for doubtful debt debtor में से क्या होता है, लेस होता है। अरे सॉरी सॉरी सॉरी, एक चीज़ प्लीज़ प्लीज़ सॉरी, ये जो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व है इसको आपने सारा का सारा कहाँ ट्रांसफ़र कर देना है, रियलाइजेशन के क्रेडिट साइड पर। मैं आपको तीन है, अब तीन रिजर्व ऐसे हैं जिनको हमें लायबिलिटी साइड पर ट्रांसफ़र करना होता है। एक तो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व है, दूसरा प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट है, और तीसरा है एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। तो ये इन तीनों को आपने रियलाइजेशन में क्रेडिट साइड पर ट्रांसफर करना है। इनडायरेक्टली ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं पार्टनर्स में। तो इन तीनों को, इनका लॉजिक्स में आपको बता सकता हूँ बाद में, अब रिवीजन हम कर रहे हैं। ठीक है, क्लास में मैंने सभी स्टूडेंट्स को बताया हुआ है लॉजिक इसका। फिर उसके बाद हाँ, जो वो प्रोविज़न था वो मैंने आपको बता दिया कहाँ डालना होता है आपको, एज इस पे रियलाइजेशन में क्रेडिट साइड पर। ठीक है, फिर बात आती है, अब हमने पूरी बैलेंस शीट को खाली कर दिया, ये हमारा पहला स्टेप है। आप स्टेप वाइज चलेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। अब जो नेक्स्ट स्टेप है या उससे अगले जो स्टेप्स हैं वो अगली वीडियो में मैं इससे नेक्स्ट वीडियो में यानी पार्ट 2 में कवर करूंगा। ठीक है दोस्तों, thank you so much for watching this video. Okay, bye bye.